दोस्तों बात करने वाले हैं Mahanagar Gas limited के बारे में। Q2 के रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं और अब आगे किस तरीके का एक्शन आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। आपको बताना चाहूँ कि जिस तरीके से 2021 के अंदर गैस कंपनियों के अंदर बाहर आई है, तो क्या ये बाहर हम लोग को थमती हुई नजर आएगी, क्या इसके अंदर और भी ऊपर के लेवल हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों कंपनियों के बिजनेस की। अब अगर इस कंपनी का बिजनेस देखें तो नेचुरल गैस डिस्ट्रीब्यूशन में अग्रणी ये कंपनी हम लोग को दिखाई देती है। गेल इंडिया की बात करते हैं, वो इस कंपनी की प्रमोटर कंपनी है। तो कहने का मतलब है कि बिजनेस के लिहाज से भी देखा जाए तो बहुत ही बेहतरीन कंपनी मानी जाती है। शेयर के अंदर भी अच्छा खासा रुझान आपको इन दिनों देखने को मिल रहा है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कंपनी के रिजल्ट किस तरीके के निकल कर आए हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही बताना चाहूँ कि ये जो फर्स्ट कॉलम आपको दिखाई दे रहा है प्रेजेंट क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं। ये जो दूसरा कॉलम आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ये पिछले वाले क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं, और ये जो तीसरा कॉलम है ये पिछले साल के रिजल्ट्स हैं। तो शुरुआत करते हैं कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कितने निकल कर आए हैं। ये जो वैल्यू आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है करोड़ के अंदर है। तो प्रेजेंट क्वार्टर में लगभग 907 करोड़ रुपए के आसपास निकल कर आए हैं, और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो छह सौ छियासठ करोड़ के आसपास हम लोग को वैल्यू दिखाई दे रही थी। इसी तरीके से अगर पिछले साल की बात करते हैं तो 548 करोड़। तो यहाँ पे अगर आप डिफरेंस करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस बढ़त, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हम लोग को बढ़त देखने को मिल रही है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो कंपनी की टोटल इनकम है overall quarter on quarter basis पे भी हम लोग को बढ़ती हुई नजर आ रही है। लगभग छह सौ पचासी करोड़ पिछले वाले क्वार्टर में दिखाई दे रही थी, और अगर पिछले साल की बात करते हैं तो पाँच सौ सड़सठ करोड़, इस बार लगभग 930 करोड़ रुपए के आसपास निकल कर आई है। तो यहाँ पे ओवरऑल बढ़त देखने को मिल रही है क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इसके अंदर हम लोग को बढ़त देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी के खर्चों के बारे में। तो 655 करोड़ रुपए के आसपास निकल कर आए हैं। पिछले वाला क्वार्टर देखें तो लगभग 409 करोड़ के आसपास थे। इसी तरीके से अगर बात करते हैं पिछले साल की तो लगभग तीन सौ बहत्तर करोड़ के आसपास ये वैल्यू हम लोग को दिखाई दे रही है। तो खर्चे देखिए ओवरऑल कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब अगर बात की जाए प्रॉफिट बिफोर टैक्स की तो लगभग 275 करोड़ रुपए के आसपास निकल कर आ रहा है। इसी तरीके से अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो लगभग 275 करोड़ के आसपास ही हम लोग को ये वैल्यू दिखाई दे रही है। हाँ, इसके अंदर हम लोग को हल्की गिरावट देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। अब अगर देखें पिछले साल लगभग एक सौ पचानवे करोड़ के आसपास हम लोग को दिखाई दे रहा था, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इसके अंदर हम लोग को बढ़त देखने को मिल रही है। अब अगर बात करें मुनाफे की तो कितना मुनाफा ये कंपनी यहाँ पे जनरेट करती हुई नज़र आ रही है, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगी 204 करोड़ रुपए के आसपास निकल कर आया है। और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो लगभग 204 करोड़ के आसपास ही था, लेकिन अगर आप ये पॉइंटों में वैल्यू देखेंगे तो ओवरऑल बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसी तरीके से अगर बात की जाए पिछले साल की तो लगभग 144 करोड़ के आसपास मुनाफा इस कंपनी को हुआ था। वहाँ से अगर आप तुलना करते हैं तो भी आपको इसके अंदर वैल्यू बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस बार जो कंपनी के नतीजे निकल कर आए हैं बम्पर कहे जा सकते हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अच्छी खासी तेजी देखने को मिली, साथ ही में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी कंपनी का मुनाफा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अर्निंग पर शेयर की स्थिति देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बढ़त देखने को मिल रही है, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इस कंपनी के अंदर बढ़त देखने को मिल रही है। अब देखिए बात करते हैं शेयर प्राइस की, तो एक हज़ार नौ रुपये के आसपास इस समय स्टॉक कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है।
आप जानते हैं जिस तरीके से कोविड के वक्त काफ़ी सारे स्टॉक के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिली और फिर काफ़ी सारे स्टॉक के अंदर हम लोग को बढ़त देखने को मिली। तो यहाँ पे हम लोगों ने अब तक खेल देखा गिरावट और बढ़त का। अब बाजार ऊपर इस समय पहुँच चुका है, काफ़ी सारे शेयर्स के अंदर गिरावट भी देखने को मिल चुकी है, काफ़ी सारे लोग पैनिक में भी हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ ऐसी भी कंपनियाँ रही हैं जिनके अंदर ना तो हम लोग को ज़्यादा गिरावट देखने को मिलती है और ना ही उनके अंदर हम लोग को ज़्यादा बढ़त देखने को मिलती है। तो ऐसे स्टॉक के अंदर अगर हम लोग लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर कंपनी का बिजनेस, कंपनी के फंडामेंटल हम लोग को अच्छे खासे दिखाई देते हैं तो हम कहीं ना कहीं निवेश करने के बारे में विचार कर सकते हैं कि आगे कुछ ना कुछ अच्छा खासा मोमेंटम बने और हमारा भी इसके अंदर अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आए। अब देखिए इस कंपनी की बात करते हैं, ये सारी कहानी इसलिए बतानी ज़रूरी थी क्योंकि अगर स्टॉक की चाल की बात करें तो पिछले लगभग 2016 में ये कंपनी स्टॉक मार्केट के अंदर आई थी, तो वहाँ से लेकर अगर अब तक का रुझान देखें तो 94% के रिटर्न इसके अंदर बने हैं। चार सौ नवासी रुपये का मूवमेंट आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिला है। बराबर ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न्स के अंदर बनते हुए नजर आए। बारह सौ रुपये तक के भी लेवल आपको 2017 के अंदर देखने को मिले। और अगर नीचे की गिरावट की बात करते हैं 2020 में कोविड के वक्त, तो लगभग ये सात सौ नब्बे रुपये के आसपास हम लोग को जाता हुआ नजर आया था। तो कहने का मतलब ये कि स्टॉक के अंदर हम लोग को इतनी ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिली। उसके बाद इसके अंदर तेज़ी भी देखने को मिली, तो काफ़ी काफ़ी दिनों तक ये स्टॉक हम लोग को एक ही प्राइस के आसपास मूव करता हुआ नजर आता है। लेकिन अगर देखा जाए जो कि गैस सेक्टर से बिलोंग करती हैं कंपनियां, उनका फ्यूचर ब्राइट दिखाई दे रहा है। आगे आने वाले कुछ सालों के अंदर मुझे ऐसा लगता है कि ये कंपनियां यहाँ से दुगना तिगुना होने की कैपेसिटी भी रखती हैं। तो आप इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोच सकते हैं, लेकिन शेयर प्राइस जो शेयर की संख्या है वो आपको कम ही रखनी पड़ेगी। ओवरऑल देखा जाए तो आप टुकड़ों में अगर आप खरीदारी इस कंपनी के अंदर करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिलहाल जिस तरीके से नतीजे इस कंपनी के निकल कर आए हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं एक हज़ार पचास नियर टर्म्स में ये स्टॉक दौड़ता हुआ नजर आ सकता है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.